जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। kamda ekadashi का व्रत करने से सांसारिक जीवन की सारी समस्याओं से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाता है। एकादशी का व्रत रखने से पापों का नाश होता है और जो व्यक्ति इस व्रत को करता है उसके पूर्वजों को भी मुक्ति मिल जाती है। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को kamda ekadashi का जो व्रत है वो रखा जाएगा और एकादशी तिथि को भगवान विष्णु की विधि विधान से जो भी व्यक्ति पूजा करता है उसको हजारों वर्षों की तपस्या के बराबर फल मिलता है। और ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति दान पुण्य या फिर कन्यादान नहीं कर पाता है, अगर वो ये व्रत करता है तो उसको उसका भी फल बहुत ही आसानी से मिल जाता है। वहीं संध्या काल में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की भी पूजा का विधान है। kamda ekadashi व्रत के पुण्य से जीवन आत्मा को पाप से मुक्ति मिलती है और kamda ekadashi का व्रत रखने पर पारिवारिक जीवन की सारी समस्याएं खत्म हो जाती हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि kamda ekadashi का ये बेहद ही महत्वपूर्ण जो व्रत है वो किस दिन रखा जाएगा, क्या शुभ मुहूर्त है, क्या विधि है, क्या महत्व है और कौन सी आरती इस बार जो है वो भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए करनी है ताकि वो हमारी सारी समस्याओं को दूर कर दें। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का जो शुभारंभ है वो 18 अप्रैल 2024 की शाम को पाँच बजकर इकतीस मिनट पर हो जाएगा, जिसका कि जो समापन है वो 19 अप्रैल को संध्या के समय यानी कि शाम के समय आठ बजकर चार मिनट पर होगा। kamda ekadashi व्रत 19 अप्रैल को रखा जाएगा और इस दिन पूजा के लिए जो शुभ समय है वो सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट से सुबह दस बजकर तिरालीस मिनट तक है। सो इसी बीच में आपको पूजा करनी है। पारण का समय जान लेते हैं। kamda ekadashi का जो व्रत पारण है वो 20 अप्रैल 2024 को सुबह पाँच बजकर पचास मिनट से लेकर के सुबह के आठ बजकर छब्बीस मिनट के बीच में किया जाएगा। इस दिन पारण की तिथि के दिन द्वादशी तिथि समाप्त होने का समय जो है वो रात को दस बजकर इकतालीस मिनट पर है। पूजा की विधि जो है ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम कोई भी व्रत एक निश्चित पूजा विधि के अनुसार नहीं करते हैं, सही तरीके से नहीं करते हैं, तो भी हमें हमारे व्रत का जो पूरा फल है वो नहीं मिल पाता है। kamda ekadashi के दिन सुबह सुबह उठ करके स्नान करके साफ सुथरे जो है वो शुद्ध कपड़े पहन लें। इसके बाद में मंदिर की साफ सफाई करें, फिर चौकी पर पीला कपड़ा बिछा करके भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित करें। भगवान विष्णु की मूर्ति को ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए पंचामृत से स्नान आदि करा करके वस्त्र, चंदन, जनेऊ, गंध, अक्षत, पुष्प, तिल, धूप, दीप, नैवेद्य, जो भी समय के अनुसार जो भी फल आपको मिल रहा है, यानी कि जो ऋतु फल है, पान, नारियल, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अर्पित कर दें। इसके बाद में kamda ekadashi की कथा का श्रवण यानी कि सुन लें और वाचन या फिर आप किसी तरीके से पढ़ लें, ये आपको ज़रूर करना है, क्योंकि कथा के बिना भी जो है ये व्रत संपूर्ण नहीं होता है। एकादशी व्रत पूजा के आखिर में आरती ज़रूर से करें। आरती आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। ये आरती आपको ज़रूर से करनी है। जब भी आप अपनी पूजा करें इस आरती को आप नोट कर लीजिए और इसी आरती के तहत ही आपको ये पूजा अपनी संपूर्ण करनी है। कामदा एकादशी का व्रत करने से सांसारिक जीवन की सारी समस्याओं से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाता है। कामदा एकादशी का व्रत करने से साधक को सौ यज्ञों के बराबर पुण्य मिलता है और इस व्रत को करने से व्यक्ति की सारी इच्छाएं, सारी मनोवांछित इच्छाएं, कामनाएं पूर्ण होती हैं, इसलिए इसे कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। और धर्मशास्त्र के अनुसार जितना पुण्य हजारों वर्षों की तपस्या, दान और कन्यादान से मिलता है, उससे अधिक फल मात्रा कामदा एकादशी का व्रत करने से मिलता है। कामदा एकादशी को फलदा एकादशी भी कहते हैं।
और इसको फलदा एकादशी इसलिए ही कहा जाता है क्योंकि ये कर्मों के अनुसार फल देने वाली एकादशी है। ये जानकारी यहीं तक ही उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।
कामदा एकादशी के दिन अगर आप राशि के अनुसार ये आज बताए गए उपाय अगर आप कर लेते हैं तो आपके सभी दोषों का निवारण होगा और आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी।
जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।
मेष राशि को क्या करना है, इस दिन शुद्ध घी में सिंदूर मिला करके भगवान विष्णु के चित्र के आगे दीपक जलाएं। छोटा सा उपाय जरूर कर लीजिएगा। वृष राशि श्री कृष्ण के चित्र पर माखन का भोग लगाएं। मिथुन राशि भगवान वासुकीनाथ पर मिश्री का भोग लगाएं। कर्क राशि दूध में हल्दी मिला करके भगवान नारायण के चित्र पर अर्पित करें। सिंह राशि भगवान मदन गोपाल के चित्र पर गुड़ का भोग लगाएं। कन्या राशि भगवान वेणुगोपाल पर तुलसी पत्र जो है वो अर्पित करें। तुला राशि श्री हरि के चित्र पर मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाएं। वृश्चिक राशि दही में शहद मिलाकर श्री राधे श्याम के चित्र पर अर्पित करें। धनु राशि भगवान नंद गोपाल के चित्र पर चने का प्रसाद चढ़ाएं। मकर राशि श्री गोविंद के चित्र पर लौंग इलायची का तांबुल चढ़ाएं। कुंभ राशि भगवान नारायण के चित्र पर नारियल और मिश्री चढ़ाएं। मीन राशि भगवान विष्णु के चित्र पर केसर से तिलक करें। तो ये बहुत ही छोटे उपाय हैं। अगर आप ये उपाय अपनी राशि के अनुसार कामदा एकादशी के दिन कर लेते हैं तो आपके सभी दोष, सभी पाप जो आपने अब तक की हैं उनका निवारण हो जाएगा और आपके मन की सारी इच्छाएं जो भी हैं वो ज़रूर से पूर्ण होंगी।
ये जानकारी यहीं तक ही उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।